हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे। बच्चों, ITI जो भी स्टूडेंट करना चाहता है वो ऑनलाइन आवेदन कर दे। आज हम बात करेंगे कि किन बच्चों को ऑनलाइन आवेदन करना है, किन को ITI करना चाहिए, किन को नहीं करना चाहिए। ITI के साथ साथ क्या कोई और कोर्स भी हम कर सकते हैं, तो सारा चीज़ यहाँ पर हम आपसे चर्चा करेंगे। लेकिन फ़िलहाल अभी यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बता दूँ कि भाई साहब कि एक मई से आपका ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू है। कुछ बच्चे क्या करते हैं कि जल्दबाजी में मोबाइल से ही करते रहते हैं, पेमेंट कट जाता है और आपका काम नहीं हो पाता। इसलिए कुछ ना करो, आप लोग एमपी ऑनलाइन में जाओ, आपका पचास रुपये एक्स्ट्रा खर्चा होगा और कुछ भी नहीं होगा, ज़्यादा पैसे लगते नहीं हैं। इसलिए आप एमपी ऑनलाइन में जाइए और रजिस्ट्रेशन करिए, चॉइस फिलिंग करिए। आप लोगों को यदि ITI का जो कॉलेज का लिस्ट है वो मैं आपको शेयर कर दूंगा टेलीग्राम में। आप कहोगे टेलीग्राम का लिंक कहाँ से मिलेगा? डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Shiv Coaching classes के नाम से टेलीग्राम है और साथ में टेलीग्राम में आप Shiv Coaching classes सर्च करोगे तो मिल जाएगा। वहाँ पे सारा अपडेट जो भी होता है एमपी बोर्ड का मैं शेयर करता रहता हूँ। यदि इस चैनल पे आप पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि कोई भी अपडेट होता है सबसे पहले आपको हमारे द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। तो बात कर लेते हैं बच्चों ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की। तो एक तारीख से स्टार्ट है, लगभग बीस तक एडमिशन होगा, आप लोग आवेदन करें। अब बात करेंगे किन बच्चों को ITI में फॉर्म अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं ना कि सर ITI करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहली बात करते हैं कि जिन बच्चों का आर्थिक स्थिति, फाइनेंशियल कंडीशन सही नहीं है, उनको ITI करना है। क्यों? जिनका फाइनेंशियल कंडीशन सही है वो ग्रेजुएशन करे, है ना, किसी यूपीएससी लेवल की तैयारी करे, किसी भी चीज़ का आप तैयारी कर सकते हो जो वनडे एग्जाम के अलावा, जैसे आप यूपीएससी की तैयारी कर सकते हो, ठीक है। तो यदि आपको वनडे एग्जाम के अलावा आगे तैयारी करना है तो आपको बेहतरीन ग्रेजुएशन करना होगा। लेकिन हाँ, एक और ऑप्शन मैं बताऊंगा कि ITI के साथ साथ आप ग्रेजुएशन भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते। और ITI से बहुत ज़्यादा जॉब निकलता बच्चों, सबसे ज़्यादा जो आपका कोल माइंस होता है, फैक्ट्री है ना, कोल माइंस, कालरी एरिया जिसे बोलते हैं, वहाँ पर ITI से ही बहुत सारे है ना जॉब्स निकलते हैं, गवर्नमेंट जॉब्स निकलते हैं, हर दो साल तीन साल में निकलते रहते हैं हर जगह। तो जैसे, और ऐसा नहीं है वहाँ आप डंपर भी चलाओगे, यदि आपका मान लीजिए डंपर चालक में भी सिलेक्शन होता है, फिर भी आप एक लाख रुपए पेमेंट पाओगे, ऐसा नहीं होता है। तो कोल माइंस में ITI फील्ड से जाते हैं। दूसरा चीज़, ITI करने से आप ट्रेन ड्राइवर बन सकते हो, मतलब रेलवे की जॉब आती है, हर तीन साल चार साल में रेलवे की जॉब आती रहती है। और ITI से बिजली विभाग में भी आता है, लेकिन एमपी में उतना विद्युत विभाग में ITI से नहीं आता है। लेकिन इसके साथ साथ यदि आपने प्राइवेट सेक्टर में भी कहीं भी गया तो भी आपका कम से कम मिनिमम दस से बारह हज़ार मिनिमम आपके करते करते हो सकता है पंद्रह हज़ार मिलने लग जाए। तो ये इसके अपॉर्चुनिटी है भैया कि हम यदि ITI कर सकते हैं तो फिर भाई हमको कुछ जॉब मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इसके बारे में हम चर्चा कर रहे थे।
अब यहाँ पर मैं ये कह रहा था कि जिन बच्चों का फाइनेंशियल कंडीशन सही नहीं है, वो चाहते हैं कि हम कम समय में पैसे कमाएं, तो आप ITI करोगे, दो तीन साल बाद कोई प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने लग जाओगे, आपको पैसे मिलने लग जाएंगे। दूसरी बात, आप ITI के साथ ऐसा नहीं कि ग्रेजुएशन नहीं कर सकते हैं। होता है एक आपका एमपी में बच्चों Bhoj university, Bhoj university B H O J, Bhoj university के माध्यम से आप क्या कर सकते हैं, बीएससी कर सकते हैं, बीए कर सकते हैं, बीए या बीएससी। इसमें क्या होगा कि आप घर बैठे पढ़ाई करोगे, केवल आपको पेपर देना है, असाइनमेंट जमा करना है। तो ये प्राइवेट, आप दो चीज़, एक प्राइवेट और एक रेगुलर, दो कोर्स कर सकते हो, दोनों रेगुलर नहीं कर सकते, इतना ध्यान रखना। एक प्राइवेट और एक रेगुलर, दो कोर्स आप आसानी से कर सकते हो। तो ITI यदि आप करोगे ट्वेल्थ बेस के आधार पर, तो आप साथ में बीएससी भी कर लो। और या कि जो बच्चा टेंथ से ITI करना चाहता है तो ITI करो, जैसे ही आपका एक साल गैपिंग हो जाएगा, रेगुलर तो हो नहीं पाएगा, तो आप प्राइवेट फॉर्म ट्वेल्थ का अप्लाई कर सकते हो एक साल गैप के बाद। लेकिन मेरे हिसाब से यदि ITI के साथ तो ट्वेल्थ में आपको ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, बीएससी वगैरह में थोड़ा सा कम पढ़ते हो तो भी चल जाता है, ठीक है, लेकिन ट्वेल्थ में आपको पढ़ना पड़ता है, नहीं तो फेल ही हो जाओगे, क्योंकि ये जो कॉलेज का कॉपी होता है उतना हार्ड कॉपी चेक नहीं होता है, लेकिन भाई ट्वेल्थ का तो बोर्ड लेवल है तो कॉपी चेक होगा। तो इसलिए आप लोगों को बच्चों, अब यदि टेंथ लेवल से ITI करना चाहते हैं तो ट्वेल्थ आप प्राइवेट भरना, लेकिन जब ITI कंप्लीट हो जाए, लेकिन ट्वेल्थ लेवल से कर रहे हो तो बीएससी आपको साथ में करते जाना है। हर फील्ड में आता है जॉब, ऐसा नहीं है, साथ में आपका बीएससी भी हो जाएगा तो ग्रेजुएशन भी कंप्लीट हो जाएगा और साथ साथ आप तैयारी भी करते रहें। दूसरी बात, आप लोग ट्रेड अच्छा चुने, जो भी ट्रेड हो, मतलब आप 20-25 ट्रेड होता है, ऐसा नहीं है, और हर ज़िले में सारे सारे ट्रेड, ट्रेड भी नहीं रहते हैं। थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा कि हमारे ज़िला में कौन सा ट्रेड है। कोशिश यही करो कि अच्छा कॉलेज मिले जहां अच्छे से पढ़ाई हो सके और विधिवत उसका नॉलेज हो सके, क्योंकि कंपटीशन एग्जाम है आजकल के डेट में बच्चों, और जो बेहतरीन नहीं पढ़ता है वो अच्छे नंबर नहीं लाता है और उसका कोई भी फिर कोई वैल्यू नहीं रह जाती। इसलिए आप ITI को टाइम पास ना समझिए, क्योंकि आपके आसपास के लोग क्या है ITI करके बैठे हुए हैं, इसके पीछे रीज़न यही होता है, वो अच्छे से पढ़ाई नहीं किए हैं। क्योंकि ITI करने के लिए कर लेते हैं कि भाई ITI कर रहे हैं, ITI कर रहे हैं, कोर्स का नाम ITI, भाई हमारा तो गवर्नमेंट जॉब लगने वाला, उसको तुम डिटेल्स पढ़े ही नहीं हो, अच्छे से जानकारी नहीं है। इसलिए बच्चों जो भी कोर्स करो आप विधिवत पढ़ो, है ना। आपका जॉब सिक्योर ऐसा नहीं है, आप ज़रूरी नहीं कि आप प्राइवेट सेक्टर में ही, सॉरी गवर्नमेंट सेक्टर में ही जॉब करो, ये ज़रूरी नहीं है बच्चों, प्राइवेट सेक्टर में भी पैसे हैं। तो आप लोग यदि अच्छे तरीके से पढ़ते हो, आपको नॉलेज है, तो कहीं ना कहीं उसका आपको सदुपयोग देखने को मिलेगा, उसका कहीं ना कहीं फ़ायदा होगी। तो आप लोग जो भी ट्रेड लेंगे उसमें से बेहतरीन रूप से पढ़ाई करना है। और भी जो भी क्वेश्चन होंगे आप लोग ज़रूर बताइएगा, लेकिन मेरे हिसाब से जिन बच्चों को थोड़ा सा कुछ ऊंचा सोचना है तो ITI में ना जाएं, बिल्कुल ना जाएं, है ना। जिनका फाइनेंशियल कंडीशन अच्छा है वो बेहतरीन रूप से कुछ किसी भी आ, सेक्टर में जा कर के भाई यदि अच्छा स्कोप बनाना चाहते हैं तो फिर आप बेहतरीन पढ़ाई करो, दो चार साल पढ़ाई करो, कंपटीशन की तैयारी करो। लेकिन जिनका फाइनेंशियल कंडीशन सही नहीं है वो इस स्तर से जाएं और कम समय में आप लोग कुछ अच्छा कर सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जो भी आपको इससे संबंधित डाउट हो तो बताइएगा ज़रूर। अभी आप गवर्नमेंट कॉलेज में हो सके तो गवर्नमेंट कॉलेज ही सेलेक्ट करना, चॉइस फिलिंग में फर्स्ट काउंसलिंग चालू है और बीएससी का भी फर्स्ट काउंसलिंग चालू था, उसके बारे में मैंने बता ही दिया था, BA BSc BCom BLLB का। और जो भी और भी अपडेट आएगा बच्चों आप लोगों के साथ साझा करूंगा, शेयर करूंगा। चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, वंदे मातरम।